प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत्व प्रसिद्ध हैं, उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें, सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है, बस हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी उसके लिए ये रूप रेखा परियाक्त है, पहला प्रश्न जो हमारे मन में आता है, वो ये है कि हम सत्संग में आते हैं, सत्संग में बाइबल का ध्यान क्यों करें, बाइबल के बारे में क्यों अध्यान करें, ये दोनों प्रश्न हमारे मन में आते हैं, इसको उत्र ये ह कि दुनिया में अच्छे विशे तो हर जगा मिल जाते हैं काल करे सो आज कर आज करे सो अब पल भर में परले होगा तो बहुरी करेगा कब मतलब जो कल करना है आज करो जो आज करना है आप करो यह दि पल भर में परले हो गया प्रले हो गया तो फिर तुम कब करोगे इस तरह के अच्छी शिठ्षाएं सारी दुनिया में मिल जाती है लेकिन हमारा जीवन यदि सही दिशा में जाना है तो अच्छे विशे ही परियापत नहीं है सही विशे और सही दिशा मिलनी चाहिए उसके बारे में प्रभु का वचन यस्पष्टतिया बताता है कि मनिश्य को इस पाप से भरे हुए जीवन से सही जीवन में जाने के लिए जो सही विशे चाहिए और जो सही दिशा चाहिए वो सिर्फ प्रभु के वचन में मिलता है आज से दो सहस्त्र साल पहले इसको हम देखते हैं प्रभु ईशु की जो चौती जीवनी है यूहना उसके छटे अध्याय के 68 पत्मे प्रभु के एक बहुती महान शिश्य थे शमौन जिनको पत्रस भी कहा जाता है शमौन पत्रस शमौन पत्रस ने प्रभु को उतर दिया है प्रभु हम किसके पास जाएं अनन्त जीवन की बातें तो सिर्फ आप के पास हैं दुनिया में अच्छी बातें सब जगह मिल जाती हैं लेकिन शाष्वत जीवन से संबंदित बातें सिर्फ प्रभु के वचन में मिलती है और इस कारण प्रभु के वचन का नियमीत अध्यायन हम में से हर व्यक्ति के लि मिला कब मिला किसके द्वारा मिला और किस तरह से ये हमारी मात्र भाशा में हमारे पास आया है इसके आगे हम देखते हैं इसी पुस्तक के सत्रा के साथ में प्रभु ईश्व प्रार्थना करते हैं सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कीजिए आपका वचन पवित्र है प्रभ अपने स्वेम के वच्चन के बारे में बोलते हैं, यदि हम जो इस संसार में हैं, हमारा जीवन पवित्र होना है, तो पवित्र होने के लिए ये जरूरी है कि प्रभु का वच्चन हमारे जीवन में हो, हमारे जीवन में सामान्यत या जो बाते होती हैं, वे बाते हमको पाप क और ले जाते हैं गलत कामों की और ले जाते हैं इसलिए तो बच्चों से बच्चों को जूट बोलना नहीं सिखाना पड़ता है गलत काम करना नहीं सिखाना पड़ता अपने आद करते हैं प्रभु का वचन कहता है सत्य प्रभु का वचन सत्य है और जब हम इस सत्य वचन का ध्यान करेंगे तब सत्य वच्छन हमको पवित्र करेंगा इसी मुस्तक के महान ग्रंथ के बीच ओ बीच एक सो पचास अध्याय का एक ग्रंथ है जिसको भजन सहीता कहा जाता है भजन सहीता का मतलब है भजनों का संग्र प्रभु ईशु के आने से पहले पुरैने नियम में बे लोग भजन किर्टन के लिए जो गाने यूज़ करते थे वे गाने हैं भजन सहीता में इन गानों में सबसे बड़ा गाना है भजन एक सो उन्नीस उसके एक सो पांचवें शलोक में पढ़ते हैं प्रभु आपका वचन मेरे पैर के लिए दीपक और मेरे मार्ग के लिए उजिया ला है आपके हाथ में जो नोट्स हैं और मैं जो बोल रहा है उसमें थोड़ा सा अंतर है अंतर इसलिए है कि जिस मूल भाष्शा में प्रभु का वचन लिखा गया था मैंने उसका अध्यान किया है कितने साल कम से कम पचास साल तो इस कारण मैं मूल भाष्शा से अनुवाद करता चला जा रहा हूँ आज की हिंदी में ठीक है तो लिखे में और मेरे बोल में जो फरक है उसका कारेट अध्यान के आधर पर आज की हिंदी में मैं अनुआत करता जाया हूँ तो भजन 119 के 106 में लिखा है आपका वचन मेरे पाउं के लिए रोश्णी है मेरे मार्क के लिए उजियाला है पाउं के लिए रोश्णी का मतलब क्या संसार में जब हम चलते हैं तब सही दिशा क्या है कहा जाना है क्या करना है क्या नहीं करना चाहिए ये सारी बाते हमको प्रभू के वचन से मिलती है मनिश की शिच्छा से नहीं आप कहेंगे शास्त्री सर मनिश भी तो अच्छी शिच्छा देते हैं हाँ हाँ कुछ मनिश्य अच्छी शुच्छा देते हैं लेकिन एक बात बताईए पचास डाकूओं का जो गैंग है उसमें सबसे उपर जो मुखिया जो डाकू है वो भी तो अपने शुच्छियों को शुच्छा देता है फलाने को मार डालना फलाने का कून कर डालना फलाने का पैर तोड़ देना उसका हाथ तोड़ देना और फलाने को ये सब दिखा देना और बूलना कि अगले हफते तक यदि पचास लाख रुपे हमारे दरवाजे पर नहीं पहुँचे तो यही तुमारी हालत होगी और यदि एक भी दिन देर हुई तो तुमारी बीवी तुमारी बच्चे तुमारे भाई बहन सबका यही हाल होगा यह भी तो शिट्शा है मनिश की दी ही सारी शिट्शाएं उपदेश वो सही नहीं होते लेकिन प्रभु के बचन के बारे में लिखा हुआ है कि प्रभु का बचन हमारे रास्ते को हमारे जीवन में सही रास्ता दिखाता है सही रोश्नी देता है ठीक है तो दूसरा प्रश्नी जो हमारे सामने आता है दूसरा पॉइंट की ठीक है शास्त्री सर ये एक महान ग्रंथ है जिसके द्वारा प्रभु का वचनम को मिलता है कैसे लिखा गया था मेरे आपके सामने तो लिखा नहीं गया था शायद आप पूछेंगे शास्त्री सर आपके सामने लिखा गया था कि जी नहीं मेरे या मेरे बाप दादों के सामने नहीं लिखा गया था ये महान गरंथ आज से हजारों साल पहले लिखा गया था लिखने के लिए प्रभू ने कुछ विशेश लोगों को चुना था मेरे आपके समान जो सामनी लोग हैं ऐसे नहीं प्रभु ने कुछ वीशेश लोगों को चुना था उसके बारे में इसी महान ग्रंथ में दूसरा पत्रस नाम का एक लगू ग्रंथ है जिसके पहले अध्याय के 21 पत्मे लिखा है कोई भी भविश्वानी मनिश की इच्छा से कभी नहीं हुई मतलब इसमें जो लिखा गया है ये मनिश की इच्छा से नहीं आया है भक्तिजन पवित्रात्मा के द्वारा उभारे जाकर प्रभु की ओर से बोलते थे तो प्रभु का वचन जो लिखा गया ये मनिश की बुद्धी मनुष्य के ज्यान और मनुष्य की इच्छा से नहीं लिखा गया ये महान ग्रंथ तब लिखा गया जब प्रभू ने मनुष्यों के बीच में भविश्य वक्ता भविश्य वक्ता कौन? जो भविश्य के बारे में बताने के लिए जिनको प्रभु ने स्वयम नियुक्त किया उन लोगों को पवित्रात्मा की प्रेर ना हुई कि ऐसा लिखो तब उनने लिखा और इस तरह से लिखने के कारण इस ग्रंद की रचना हुई कितने लोगों ने रचना की कब रचना की अभी हम देखेंगे ठंड भर जरा इंतजार करें तो एक बात प्रभु का वचन स्पश्टतया हमको बताता है कि प्रभु के वचन का हर ग्रंद इसके अंदर 66 लगों ग्रंद है इसमें से हर ग्रंद हर पन्ना हर ध्याय हर पद पवित्रात्मा की प्रेरना से और पवित्रात्मा की इच्छा से लिखा गया है आप कहेंगे शास्त्री सर आप ग्रंद और लगों ग्रंद हादी की बात कर रहे हैं क्या बात है उसको थोड़ा सा पहले मैं स्पश्ट कर दू आप बाइबल खोलेंगे तो उपर लिखा है पवित्र बाइबल अंदर जाएंगे तो शुरू में लिखा है पुराना नियम उससे दो तिहाई इस पुस्तक को पलट देंगे तो वहां लिखा हुआ है नया नियम तो बाइबल में इस तरह से दो हिस्से हैं एक प्रभु ईशु के संसार में पधारने से पहले लिखा गया था इसलिए उसको पूर्व आर्द पूर्व आर्द बोलते हैं प्रभु के आने के पहले जो लिखा गया था बाद में नया नियम जी से कहा जाता है वो प्रभु ईशू के सुर्गा रोहन के बाद लिखा गया था इसलिए उसको उत्तरार्द बोला, उत्तर का मतलब है बाद में तो प्रभु के पहले जो लिखा था उसको पूरवार्द कहा जाता है या पुराने नियम कहा जाता है प्रभु के आने के बाद प्रभु के स्वर्गा रोहन के बाद जो लिखा गया था उसको नया नियम या प्रभु के बाद लिखा गया था इसलिए उत्तरार्द बोला जाता है पूर्वार्द और उत्तरार्द को लिखने में लगबग 40 लेखक लगे थे प्रभू ने चालीस लेखकों को उपयोग किया इस महान गृंट की रचना के लिए ओ आप पूछेंगे कि शास्त्री सर हिंदी में लिखा गया था जी नहीं हिंदी में नहीं लिखा गया था नहीं हिंदोस्तान में लिखा गया था यहां से हजारों किलोमीटर दूर मद्यपूर्व इसराइल और इसके आसपास के प्रदेशों में लिखा गया था इस कारण और इतना ही ने आज ये कल नहीं आज से हजारों साल पहले लिखा गया था इस कारण हजारों साल पहले वहाँ जो भाषा बोली जाती थी उन भाषाओं में रचना हुई पूरवार्द की रचना इब्रानी नामक भाषा में हुई इब्रानी भाषा की विशेषता है अपन लेफ्ट सैड से राइट सैड को लिखते हैं इब्रानी भाषा राइट से लेफ्ट सैड को लिखी जाती है उस भाषा में पूरवार्द की रचना हुई उत्रार्द की रेचना हुई युनानी भाष्षा में तो बाइबल में कुल मिलाकर मुख्य रूप से दो भाष्षा, बाइबल की रेचना मुख्य रूप से दो भाष्षाओं में हुई इबरानी भाष्षा में और युनानी भाष्षा में आप पुछेंगे तो शास्त्री सरी हिंदी में आपके हात में कैसे आगे थोड़ा सा सबर करें वो भी मैं बताऊंगा पहले जरा ये देखें कि इब्राइमी और युनाइनी भाषा में कहा लिखा कैसे लिखा पेपर होता था क्या उस समय जी नहीं पेपर नहीं होता था पेपर का अविश्कार तो प्रभू ईशू से भी सो साल के बाद हुआ जबकि तक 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 ये सारी पुस्तकों के रैशना हो चुकी थी किसी जमाने में जब पूरवार्द लिखा गया था उस समय चमडे के लंबे लंबे टुकडे मिलते थे स्कूलों में पता नहीं आप में से कितने लोग टाट पटी पर बैठे हैं मेरी पढ़ाई टाट पटी पर हाँ लंबी सी टाट पटी बहुत बढ़ी है चमडे को अच्छी क्वालिटी के चमडे को काट काट कर जोड देते हैं जोड़ देते हैं तो टाट पटी नुमा बहुत लंबी पटी बन जाती है उसके बाद उसको चिकने पत्थर से घिसा जाता है इस तरह से घिस घिस के वो जो टाट पटी नुमा चमड़े की पटी है वो लिखने लायक हो जाती है उसके उपर लिखते थे पुराने जमाने में अच्छा पतंग यहां सबने उड़ाया होगा, पतंग का जो धागा होता है, हमारी इलाके में मंजा या मांजा बोलते हैं, उसको कहा लपेटते हैं, चर्खी पे, तो ये जो चमड़े की जो लंबी पट्टी होती थी, इसको इतने ही उसके लाइक बड़ी चर्खियों पे आजकल शहर में सब जग वो केबल खिच रहे हैं, आपने देखा होगा, केबल बड़ी चर्खियों पे लिपट कराता है, तो ये पुस्तके ना तो उतने बड़ी चर्खी होती थी, ना ही पतं की जो चर्खी होती छोटी होती थी, एक 51 किलोग्राम की चर्खी पे इसको लप लपेटा जाता था, तो आप कहेंगे कि शास्त्री सर फिर तो किताबों को प्रड्यूस करना बहुत ही मुश्किल काम रहा होगा, जी हाँ, बहुत मुश्किल काम था, श्रम बहुत लगता था, चमड़ा सस्ता नहीं होता था, पैसा बहुत लगता था, और उसमें मशीने त हाथ से लिखा जाता था लेकिन इस तरह से लिख लिख कर लिख लिख कर उन्हों ने उसकी कॉपी बनाई लेकिन हजारों साल के बाद इसको लिखने के हजारों साल के बाद ये समझ लीजिए लगभग 300-400 इस्वी के आसपास एक और मिटीरिल मिल गया उनको अपने उत्तर भारत में नहीं होता है लेकिन उत्तर भारत में जो गन्ना होता है गन्ने के पत्ते आप लोगोंने देखें है ऐसा ही एक पौधा मद्यपूरों में हुआ करता था फरक ये कि गन्ने का पत्ता पतला होता है पतला और लंबा होता है लेकिन मद्यपूरू में पेपिरस नाम का जो पौदा होता था उसका पता इसी तरह से लंबा होता था और थोड़ा सा मोटा ही लिये होता था उस पते को बीच में से चीर सकते थे इतना मोटा होता था तो उन लोगों ने क्या किया है कि इन पत्तों को लेकर चीर कर जिस तरह से कपड़ा बीना जाता है ताना बाना ताना बाना इस तरह से ये पेपिरस का ताना बाना बुनकर बहुत बड़े बड़े चंदर तयार कर लेते थे उसको धूप में सुखाते थे तो इस तरह से पेपिरस को धूप में सुखाने पर पेपिरस का चोड़ा या लंबा पेपिरस के चंदर बन जाते थे उस चंदर को फिर अच्छी तरह से चिकनी मिट्टी लगा कर अच्छी तरह से उस पे पॉलिश करते थे तो लिखने की सामगरी बन जाती थी चमड़े से सस्ता पढ़ता था और ये बौदा हर जगह होता था उस पे तो चमड़े के बाद ये सस्ता जो मेटीर लाए तो उस पे किताबें कॉपी करने लगे आज अपन लोग इसको क्या बोलते हैं अंग्रेजी में पेपर बोलते हैं न ये वहीं से आया है पेपरस नाम से पेपर आया है क्योंकि पेपरस पेपर का दादा है नाना समझ लो कुछ भी समझ ले ठीक है पेपरस जब आ गया तो उसके उपर लिखने लगे 120 के आसपास कागज का विश्कार हुआ कागज का विश्कार हुआ तो फिर निखने की सामगरी परियाप्त हो गई और तब से पवित्र बाइबल कागज पर लिखा जाने लगा हजारों साल इस तरह से पेपर पर लिखा गया फिर क्या हुआ आज से 500 साल पहले प्रिंटिंग प्रेस का अविश्कार हुआ 500 या 500 साल पहले पहली बार printing प्रेस का अविश्कार हुआ उसके साथ दुनिया की काया पलट हो गई क्यों तब तक पेपर भी बहुत मात्रा में बनने लगा और printing प्रेस पर तो आप मिनिटों में कित्ते सारे पेपर प्रेंट करके निकाल सकते हैं प्रेंट करने से पहले अप्रूफ रीडिंग वगरा कर लें तो उसमें गलतियां सुधारी जा सकती हैं यह है किस तरह से लिख कर हमारे पास आया इसका इतिहास ठीक है अब जरा फिर से पूरवार्द की और चलें पुराने नियम पुराने नियम के यदि खोलें तो यह देखेंगे कि उसमें छोटे छोटे ग्रंथ है पहले ग्रंथ का नाम है उत्पत्ती दूसरे का नाम है नर्गमन इन नामों के पीछे कारण है जो प्रभु ने मदद की तो भाविश्वी में कभी हम देखेंगे पुत्पत्ती, निर्गमन, लेव्य व्यवस्था, गिन्ती, व्यवस्था विवरंड, यहोशू, न्याईयों, रूत, पहला शमविल आप पूछेंगे शास्त्री सर आपको याद है क्या पांच साल की उमर से पहले हमारे माबाप ने यह सब आपको याद करवा दिया था परना रात को रोटी नहीं मिलती थी, उनका कहना था प्रभु का वचन यह है, उसको सीखो बच्चे प्रभु ने आप मैंसे किसी के सामने ऐसी तो स्थिती नहीं रखी, लेकिन आज शाम को मेरे एक अनुरोध है यहाँ पर ऐसे कई भाई और बेहन हैं, जिन्होंने प्रभु इशु के द्वरा पाप से च्छमा और मुक्ती पाई है इन भाई और बेहनों से मेरा अनिरोध है बाइवल में पुस्तकों के जो नाम है, इनको जरा याद कर लें आप कहेंगे शास्तर इसनल कैसी बात करते हैं, इन पुस्तकों के नाम को याद कर सकता है क्या? अच्छे एक बात बताएं हम में से जाता तर लोग एक तीन घंटे का पिक्चर देखते हैं पिक्चर देखने को मैं यहाँ पर अनुमोदन नहीं कर रहा मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूं उसके आधार पर तीन घंटे की पिक्चर देखने के बाद यदि किसी से पूछो कि तीन घंटे में क्या देखा तो एक-एक मिनिट में उसमें आपने जो देखा उसका वर्नेंड करते हैं यदि करते हैं मनिष की बुद्धी और मनिष की स्मरिण शक्ति में इतनी ताकत है तीन घंटे का प्रोग्राम याद कर सकते हैं अरे बाइबल के 66 पुस्तकों का नाम याद करना कोई बड़ी बात है क्या, कोई बड़ी बात नहीं है, यहां सरफ इच्छा की बात है, प्रभू ने मदद की, तो अगले हफ़ते बाइबल की जो 66 पुस्तके हैं, उनके नाम मैं प्रिंच करके यहां लाके आपको दूंगा, याद कर लिया था, और हमारे पापा तो इतने स्ट्रिक्ट थे कि आगे से पीछे पीछे को आगे नाम बोलने को बोलते थे, मैं बोलता था, अब बुढ़ा पे में पीछे से आगे को तो बोलना याब नहीं रहेगा, लेकिन अभी भी उत्पतीर अर्गमें लेविय वेवस थीक है, बलकि यहां जितने युवा लोग हैं, सब को कोई न कोई पुरसकार दिया जाएगा, आप पूछेंगे युवा कौन है, जो भी मुझ से उमर में छोटा है, उसको मैं युवा मानूँगा, थीक है, अच्छा, पुराने नियम हुआ, उसमें कुत्पती से लेकर मला की तक 49 पुस्तके हैं, कुत्पती, निर्गमन, लेवी विवस्ता, गिंती, विवस्ता, विवरेंट, यहोश्य, नियाईय, रूत, पहला शमेल, दूसरा शमेल, आगे जाके भजन सहीता, नीतिवचन, सभो पदेशक, श्रेष्टगीत, येश्याय, यर्मया, और आगे जात हैं, ठीक है, ये 49 किताबें, 39 किताबें, इनकी रेचना, प्रभु ईश्यू से लेड़ हजार साल पहले रेचना का आरंग हुआ था, मतलब इसवी पूर्व, लेड़ हजार में इनकी रेचना का आरंग हुआ, और इसवी पूर्व, चार सो में, आखरी पुस्तक लिखी पंडरा सो ईस्वी पूर्व, मलाखी की रचना हुई पंडरा सो ईस्वी के आसपास। उसके बाद हम आते हैं नए नियम की और या उत्रारद की और नए नियम में 27 पुस्तकें हैं जिन में शुरू की पुस्तकों के नाम हम सब जानते हैं, मत्ति, मरकुस, लोका, यूहना, क् कि इन चारों में प्रबु यिशु की जीवनी मिलती है लेकिन उसके बाद भी पुस्तके हैं प्रेयरितों के काम हाँ उसके बाद क्या है गलातियों इफीसियों प्रेयरितों के काम के बाद आता है रोमियों ठीक है पहला कुरिंतियों दूसरा कुरिंतियों गलातियों इफीस फिलिपियों कोई मुश्किल नहीं है ठीक है अच्छा यह पुस्तके कब लिखी गई इन पुस्तकों की रेचना 20.40 के आसपास स्टार्ट हुई सी प्रभु ईशु स्वर्गय रोहन कर गए 20.30 में और प्रभु ईशु के स्वर्गय रोहन के साल भर के बाद लोगों ने लिखना शुरू किया पहली पुस्तक की रेचना कम्प्लीट हुई 20.40 में प्रभु ईशु के जो 12 शिश्य थे उन में से एक महान शिश्य मत्ती रिचित शुप संदेश की कौपी लेकि हिंदुस्तान आये थे और कोई जादा दूर यही पास में कुडंगलोर नाम की जगह है वहाँ नदी में आजकल जाज नहीं आते लेकिन उस जमाने में एक भूकम पाने के कारण उसकी गहराई कम हो गई है लेकिन भूकम से पहले गहराई इतनी थी कि महाँ तक जहाज आते थे मद्यपूरु से तो प्रभू ईशु के एक शिश्य मत्ती नामक्शुप संदेश की कौपी लेकर ईश्वी पचास में कुडंगलोर उद्रे थे ठीक है यह आपकी जानपारी के लिए पहली पुस्तक की रचना हुई चालीस इसवी में 27 जो पुस्तक है बाइबल में उसकी रचना हुई 70 इसवी के आसपास कुल मिलाकर पुराने नियम में जो पुस्तके हैं इनकी रचना 30 साल में हुई ठीक है और इन सारी पुस्तकों की रचना युनानी भाष्षा में हुई पुर्यानी नियम की रचना हुई इब्रानी भाष्षा में नया नियम की रचना हुई युनानी भाष्षा में हम अध्यान के लिए आजकल नया नियम का उपयोग करते हैं इन दिनों यहां सथसन में तो जरह नए नियम की तरफ मुड़ेंगे नए नियम की कौपियां यहां अक्सर सामने रखी जाती हैं जिनको भी चाहिए वे मांग कर ले सकते हैं नए नियम की जो 27 पुस्तके उनको हम देखें तो शुरू की जो चार पुस्तके हैं मत्ति, मर्कुस, लोका, यहन्न, यह चारों प्रभु यूशु की जीवनी आएं चार लोगों ने प्रभु की जीवनी लिखी क्यों किसी भी व्यक्ती की जीवनी को कोई भी व्यक्ती परफेक्ट तरीके से नहीं लिख सकता मेरी वाइफ से कहो कि हस्बन की जीवनी लिखो तो अपने नजरिये से लिखेगी बेटी से कहो लिखो तो वो अपने नजरिये से लिखेगी बेटे से कहो तो वो अपने नजरिये से लिखेगा इसमें से कौन सा नजरिया सही है? सबी नजरिये सही है और इसलिए एक व्यक्ति के बारे में जानना हो तो कम से कम तीन चार लोगों से पूछना होगा इसलिए प्रभू ने दया की कि प्रभू के चार अनियाई उन्हें प्रभू के जीवन के बारे में लिखा तो बाइबल के पुरें नए नियम की जो 27 पुस्तके इनमें से शुरू की जो चार पुस्तके हैं ये प्रभू यिशू की जीवनिया हैं जिसमें पहली जीवनिया है मत्ती मत्ती उस जमाने का income tax officer था इसका मतलब है कि लेख लिखाने के मामले में record keeping के मामले में आदमी बहुत पका था प्रभू ने ऐसे व्यक्ति को इसलिए चुना जिससे कि प्रभू यिशू के जीवन को बहुत ही सही सही सटी तरीके से हमको दे दूसरी जीवनि की रचना की मर्कुस ने मर्कुस प्रभू यिशू के परंभक्त पत्रस नाम के शिष्य का साथी था तो जब भी पत्रस जहां भी जाता था प्रभू के बारे में बोलता था यह सब सुन सुन कर उसके अलावा प्रभू को मर्कुस ने जो देखा था उसके आधार पर प्रभू के जीवन का वर्मेन किया एक आम आपमी था तो पहला लिखा इंकम टैक्स ओफिसर ने दूसरा लिखा आम आदमी ने तीसरा लूक का डॉक्टर था अपने जमाने का पहुंचा हुआ डॉक्टर था इतिहास का एक्सपर्ट था उसने इस आधार पर लूक का की रेचना की चौता फिलोसफर था योहना फिलोसफर और इतना ही ने प्रभू के वचन का अच्छा ग्याता था उसने उस हिसदा से लिखा ठीक है तो प्रभू की चार जीव ैं नियाdir उसके बाद एक पुस्तक है नहीं नियम में पांच मी पुस्तक का नाम है प्रेरीतों के का प्रेरीतों शब्दों का आजकल अपने उपयूद नहीं करते हैं इसकारण उसका मतलब भूल जाते है आजकी भाष्षा में यदि उसका अन्वाद किया जाए तो अन्वाद ये होगा बुलाकर बुलाकर भेजे गए लोगों के कारियों का वर्णन मतलब प्रभू ने कुछ लोगों को बुलाया उनको जिम्मेदारी दी और कहा जाओ और मेरी लिया ऐसा करो तब उन लोगों ने जाकर किया ये उसका वर्णन है इसलिए इसका नाम है प्रेरितों के कामों का वर्णन इसके बाद अगली 21 पुस्तकें लेखों के रूप में लिखी गई है आप पूछेंगे पुस्तक कहा है लेख कहा हाँ हाँ आजकल तो लेख खासकर अकबार देखें तो 200 से 400 शब्दों का होता है लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था किसी जमाने में लोग लेख लिखते थे तो आठाट दस-दस पचास-पचास सौसो दो-दो-सो पन्ये का लिखा करते थे इवन आधुनिक भारत में अपने जो पहले प्रधान मंत्री थे पंडिप जवाहरलाल नहरू उनने अपनी पुत्री को जो पत्र लिखे थे उन पत्रों का कलेक्शन इतना मोटा है पुस्तक के रूप में उपलब दे तो आज से दो हजार साल पहले जब प्रभू के महान दास लोग प्रभू के बच्चों को पत्र लिखते थे तो ये पत्र बहुत लंबे होते थे लेख होते थे और उसमें उपदेश विश्य होते थे तो अगली जो 21 पुस्तके हैं इसमें लेखों के रूप में पपरों के रूप में उपदेश है उसके बाद नए नियम की सबसे आखरी पुस्तक आती है योहनना का प्रकाशित वाक्य या प्रकाशन प्रभु के महान शिश्य योहनना उन्हाने दर्शन देखा भविश्य में क्या होने जा रहा है इसको प्रभु ने कई प्रकार की कहानियों हुदाहरनों और चित्रों के द्वारा बताया वो है 27 पुस्तक ये है नया निया ठीक है आप पूछेंगे इसमें से किस पुस्तक का अध्यान शुरू किया जाए जिन लोगों ने हाल ही में प्रभु इश्यू के द्वारा पाक्ठमा पाई है उनसे मेरा अनुरोध है कि ये लोग शुरू की जो चार पुस्तके हैं बार बार इन पुस्तकों का अध्यान करें इन पुस्तकों में ना केवल हमको इतिहास मिलता है बहुत सारे उपदेश मिल जाते हैं ठीक है बाद में अन्य पुस्तकों को पढ़नाश शुरू करें आप कहेंगे ठीक है शास्त्री सर इतनी बातें समझ में आगई अब क्या करना है अब क्या करना है और क्या नहीं करना है ये प्रभु के वचन से ही मैं पढ़कर सुनाना चाहता हूँ प्रभु के वचन में शुरू से जो पांचवी पुस्तक है उस पुस्तक का नाम है व्यवस्था विवरंट उसके चौती अध्याय के दूसरे पद में या दूसरे शलोप में हम इस तरह से पढ़ते हैं व्यवस्था विवरंट चार का दो जो आग्या मैं तुमको सुनाता हू उसमें ना तो कुछ बढ़ाना ना कुछ घटाना तुमारे परमेश और यह वा कि जो जो आग्या मैं तुमें सुनाता हूं उन्हें तुम मानना मतलब प्रभु के बचन में हमको प्रभु ने अपने महान दासों के द्वारा लिखित रूप से जो भी दे दिया है ये सबसे वो अपन हिंदी में कहते हैं ना पंचों की आग्या सर आखों पर प्रभु की जो आग्या है जो प्रभु ने अपने दासों के द्वारा लिखित रूप से हमको दिया है उसे बिलकुल हमें वैसे ही लेना है प्रभु आपकी आग्या सर आखों पर रखता हूं मैं आपका द बास ना तो इसमें कोई जोड करेगा ना घटाएगा मतलब यदि प्रभु का वचन एक विशे के बारे में कहता है तो हम उसको नकारे नहीं और प्रभु के वचन में जो नहीं कहा गया है उसको अपनी तरफ से जोडे नहीं आप कहेंगे कि शास्त्री सर थोड़ा बहुत जो जोड़ घटा दें तो क्या फरक पड़ता है किसको मालूम पड़ता है बाइबल की जो सबसे आखरी पुस्तक है प्रकाशित वाक्य उसके बाईस के अठारा में इसका जवाब दिया हुए प्रभु स्वयम इसका जवाब देते हैं प्रकाशित वाक्य बाईस के अठारा में लिखा हुआ है मैं हर एक को जो इस पुस्तक की भविश्वानी की बातें सुनता है उनको गवाही देता हूँ कि इसकोई मनिश इन बातों में कुछ बढ़ाए तो प्रभू उन विपत्यों को जो इस पुस्तक में लिखी है उन पर बढ़ाएगा इसका क्या मतलब है प्रभू ने हमको लिखित रूप में जो दिया है उसमें जोडबा की गुणा भागने करना है करेंगे तो उसकी सजा मिलेगी आप लोग जानते हैं मनिश के नियम कल मेरी इच्छा होती है कि गाड़ी पे लाल बत्ती लगाओ और मैं अपनी गाड़ी पे लाल बत्ती लगा लूँ अफसरों के समान फिर इच्छा होती है कि एक वो जो अशोक की जो त्रिमूरती है उसका गाड़ी पे चिपका दूँ क्या होगा भाईया मेरी गाड़ी पे ज्यादा से ज्यादा मैं अपना नाम लिख सकता हूँ मैं अफसर नहीं हूँ नेता नहीं हूँ इसलिए लाल बत्ती लगाने के आग्या नहीं है लगाओना तो उसकी सजा है और वो जो त्रिमूरती है अशोक उसका उपयोग तो बहुती कम लोग कर सकते हैं बहुत कम लोग का अनुमती है मनुष के बनाय हुए कानून इतने कड़े हैं कि यदि जिसकी हम को अनुमती नहीं है उसको हम अपने बाहन पर जोड़ें तो उसकी सजा भुगत नहीं पड़ेगी तो प्रभू का वचन तो बहुत बड़ी चीज है उसमें ना तो जोड़ करना है ना भाकी करना है जोड़ बाकी गुणा भाग मतलब ना तो जोड़ना है ना घटाना है यदि कोई उसमें से घटाएगा मतलब प्रभू के वचन में जो लिखा है यदि कोई उसका इंकार करेगा तब रभू का बचन कहता है कि प्रभू के बचन में जो कुछ कहा गया जो विपतियां है सब उस व्यक्ति पर पढ़ेंगे ठीक है प्रभू के बचन के बारे में इतना परिचे देने के बाद एक आखरी प्रशन का जवाब मैं देना चाहता हूँ वो यह है उसका उत्तर मैं आपको देगा आज से 2000 साल पहले प्रभु ईशू के शिष्य महान शिष्य संत थॉमा या अंग्रेजी में सेंट थॉमस मत्ती नामक उस्तक को लेकर हिंदुस्तान में आए जब वे हिंदुस्तान में आए तो उन्होंने लोगों को उसमें से शिष्य देनी शुरू की हिंदुस्तान एक बहुत ही ज़ादा शिष्य देश था आप जानते हैं दुनिया की सबसे पहली उनिवर्सिटीज कहां हुई थी दुनिया की सबसे पुराणी उनिवर्सिटीज कहां थी नालंदा विश्व इद्याले का नाम सुना है क्या पटना वाले ते हैं कई बैठे रहे हैं उनको घंड होना है गर्व होना चाहिए और तक्ष शिला यूनिवर्सिटी ये दो दुनिया की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज है इस कारेंड एजूकेशन हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा था और संत थौमा जब प्रभु इश्व की जीननी लेकर हिंदुस्तान आये तो रहलत उसका अनुवाद भी चालू हो गया पिछले 2000 साल में प्रभु के बचन का अनुवाद इसलिए हिंदुस्तान में होता ही आया है फरक इतना है कि पिछले 200 सालों में अनुवाद बहुत ज़्यादा बढ़ गया है क्योंकि प्रिंटिंग मशीन सभी भाषाओं में प्रिंट करने की सुविदा वगयरा हो गयी है हिंदी बाइबल का अनुवाद आज से लगबग 200 साल पहले होना चालू हो गया था ऐसी कई भारती भाषाओं हैं जिन में अनुवाद उसके पहले ही चालू हो गया था आज भारत की सभी मुख्य भाषाओं में संपुर्ण बाइबल उपलब्द है बाइबल का उतरार्द सेकडों भाषाओं में उपलब्द है और प्रभु ईशु की जो जीवनी है वो तो और भी जादा भाषाओं में उपलब्द है आज यदि पवित्र बाइबल मेरे आपके हाथ में है तो हमें आभार मानने चाहिए उन लोगों का जिन्होंने पवित्र आत्मा की प्रेरना से चमडे पर लिखा, कॉपी करके पीडी दर पीडी देते गए पेपिरस पर लिखा कॉपी करके पीडी तर पीडी को देते गए फिर पेपर पर लिखा कॉपी करके मतलब कॉपी से मेरा मतलब हस्त लिखित देते गए और प्रभू भला करे गुटनबर्ग का जिसने चापे खाने का विश्कार किया जिसके कारण पेपर पर खिताबों को छाप कर सैकड़ों और हजारों कौपीज छापना बहुत आसान हो गया प्रभू ने अपने पवित्र बाइबल को इस तरह से 40 के करीम लोगों के द्वारा देड़ हजार सालों में लिखवा कर आज हमारी अपनी भाषा में बहुत आसानी से उपलब दिकरवा दिया है आज हिंदी में अच्छे पेपर पर छपा हुआ ये जो पवित्र बाइबल है लगभग एक किलो वजन का है मेरे परदादा के जमाने में हिंदुस्तैन में जो बाइबल हुआ करते थे वो मोटे पेपर पर छपते थे मेरे परदादा उसको एक कपड़े में लपेट कर यो कंदे पर रखके चर्च जाते थे हाथ में उठा के नहीं ले जा सकते इतना वजन होता था मैं कब की बात बता रहा हूँ? आप पूछेंगे शास्तरी सर ये कितने साल की बात है ये मैं लगभग 120 साल पहले की बात बता रहा है 120 साल पहले बाइबल इतना भारी हुआ करता था कंदे पर रखके लोग ले जाते थे लेकिन धीरे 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 प्रभु ने टेक्नॉलोगी के इतना विस्तार किया कि आज पवित्र बाइबल हम सब बड़े आसानी से ले जा सकते हैं बलकि मैं तो ट्रैवलिंग के समय भी थोड़ा बहुत बाइबल स्टडी कर लिया करता हूं तो मेरे मोबाइबल पर हिंदुस्तान की पाँच भाषाओं में पवित्र बाइबल है उसके अलावा अंग्रीजी में है और युनानी भाषा में है आप कहेंगे बाप रे बाप ये कुछ भी नहीं है यदि आपके पास अच्छे किस्न की मोबाइबल हो तो उसमें पचासों भाषाओं में आप बाइबल ले जा सकते हैं प्रभू ने ये अनग्रन दिया कि आज दुनिया का ऐसा कोई कोना नहीं है जहां पवित्र बाइबल ना पहुचा हो यदि आपका कोई दोस्त कहता है कि मैं तो नहीं देख पाया उससे पूछी कि उसकी भाषा क्या है मुझे बताईए उस भाषा में पवित्र बाइबल मैं आपको भेजने के इंतिजाम करूंगा और आप आराम से वाटसाइब के द्वारा पवित्र बाइबल उसकी भाषा में उसके मोबाइल पर भेज सकते हैं जिसको वो अपनी भाशा में, अपनी मात्र भाशा में पढ़ सकता है। सबसे आकर में मैं अपने एक अभिन्नमित्र और प्रभु के एक दास के बारे में बता कर ये आज का प्रवचन समाप्त करना चाहता हूँ। उनका नाम है P.T. Thomas दो में एक महिने पहले मेरी आखरी मुलाकात हुई बहुती कमजोर हैं लेकिन इसके बावजोद एक कारी के लिए जूटे हुए हैं। मद्यप्रदेश में जो भील लोग हैं। भील गोत्र की भाशा में बाइबल का अनुवाद उनके जीवन का लेक्षे था। इस लेक्षी के साथ उनने जाकर भाशा शास्त्र में एमे किया। इसके बाद लगबग एक साल चंबल में वालियर आकर हमारे साथ रहे। उनको मैंने, मेरी पिताजी ने और हमारे बगल में एक मास्त्र साब रहते थे। जम कर उनको हिंदी के ट्रेइनिंग दी। बहुत जीवन में उनने संगर्ष किया, तबियत के साथ संगर्ष किया, स्वास्त के साथ संगर्ष किया, संगर्षी संगर्ष उनका जीवन था। लोगों ने कहा कि धील लोगों की भाषा में Bible translation आपके पहले पचास सो लोग कोशिश कर चुके हैं छोड़िये किसी के वश्च की बात नहीं है उन्हें ने पूर्ण समर्पन के साथ काम करना शुरू किया पहले प्रभू इशु की जीवनी का अनुवात किया उसके बाद एक एक करके संपूर्ण नए नियम का अनुवात किया चापा वारतार इशुनी नाम से वो इस समय उपलब्द है बील लोगों की धीली भाषा में जिसके लिए अच्छर हिंदी का उपयोग किया गया है क्योंकि धीली का आपना कोई अच्छर नहीं है इस समय वे भाई पुरैन नियम के अध्या जो अनुवात में जुटे हुए है संगरश से भरी ही जिंदगी उस आदमी को देखकर कोई नहीं कह सकता कि इस आदमी में इतनी उर्जा होगी कि ये अनुवात कर सके लेकिन इसके बावजूद वो भाई लगे हुए है इस तरह से हजारों लोगों ने अपने जीवन की कुर्बानी देकर पवित्र वाईबल को भारत की बहुत सारी भाषाओं में पहुंचाया है जब भी पवित्र वाईबल आप अपनी भाषा में अपने हाथ में लें हिंदी, उडिया, बंगला, बोझपुरी या और किसी भाषा में हाथ में लें इस बात को कभी न भोलें आपको आपकी भाषा में प्रभू का वच्चन देने के लिए कितने लोगों ने अपने जीवन का इवन प्रांड किया लेकिन हिम्मत नहीं हारे क्यों? इसलिए कि एक बाप जानते थे जीवन देने वाला वचन है और प्रभू ने मुझे बुलाया है कि इस जीवन देने वाले वचन को लोगों को उनकी भाष्षा में पहुँचाओं जब उन लोगों ने जीवन देने वाले वचन को मेरे आपके पास पहुँचाने के लिए इतना श्रम किया अपना जीवन तक मौत के हाथ में छोग दिया तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि प्रभू के वचन को नियमित रूम से पढ़ें कम से कम उनके त्याग को याद करें साथ साथ याद रखें अच्छी बातें दुनिया में हर जिवे मिल जाएंगी सही बातें जीवन का वचन सिर्फ प्रभू के वचन में प्रिय भाई और वेहनों काफी दर से आप लोग इस प्रोग्राम को देख रहे थे मैं आप सब का शुक्र बुजार हूँ मुझे यकीन है कि इन कारिक्रमों को देखने के द्वारा आपको बहुत अधिक अनुगर दिला होगा मेरे एक अनुरोध है इस वीडियो की नीचे सब्सक्राइब नाम के एक बटन है उसको दबाएं और उसके बाद घंटी का एक बटन आपको दिखाई देगा उसको भी यदि दबाएं तो अब जो भी वीडियो हम पोस्ट करेंगे उसकी जानकारी तुरंत आपको मिल जाएगी जिससे कोई भी मूलेबान वीडियो आप मिस नहीं करें आज ही ये काम कीजिए प्रबु आपकी मदद करें प्रिय दोस्तों मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध है उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पार्थ्यमला को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस हो गया काम अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोथ साहन देता है जै मसीह की